Good evening all of you. हमने लास्ट टाइम पढ़ा था ग्रंथियां, और ग्रंथियों में एक गोनड्स ग्रंथि हमने पढ़ी थी। गोनड्स ग्रंथि, जनन ग्रंथि बोलते हैं उसको, गोनड्स ग्रंथि को। तो उसी से हम आगे चलते हुए आज पढ़ेंगे ग्रंथियों के बारे में, और कौन सी ग्रंथि में, गोनड्स ग्रंथि में जनन तंत्र के बारे में पढ़ेंगे, Reproduction System. क्या पढ़ेंगे हम? Reproduction System. नर व मादा दोनों के बारे में हम पढ़ेंगे। नर में Reproduction System में कौन कौन से अंग जिम्मेदार हैं और मादा में कौन कौन से अंग जिम्मेदार हैं, ठीक है, तो हम वो पढ़ेंगे। तो हम देखेंगे जो Reproduction System है उसमें, उसमें देखेंगे तो नर व मादा में सभी में एक ग्रंथि होती है जिसको हम क्या बोलते हैं? गोनड्स ग्रंथि, ठीक है, गोनड्स ग्रंथि। बच्चों good morning, good evening, good night all of you, ठीक है, सभी को दोबारा जो भी जिस समय देखे उसी समय का उसी का गुड है ना। गोनड्स ग्रंथि हमने क्या पढ़ा था? गोनड्स ग्लैंड पढ़ा था। गोनड्स ग्लैंड, गोनड्स ग्लैंड जिसको हम बोलते हैं जनन ग्रंथि। क्या बोलते हैं हम इसको? जनन ग्रंथि। जनन ग्रंथि में हम देखते हैं नर व मादा में इसके लिए अलग-अलग ग्रंथियां होती है। क्या होती है? नर व मादा में इसके लिए अलग-अलग ग्रंथियां होती है। नर में अलग होती है और मादा में अलग होती है। नर व मादा में अलग-अलग होती है। नर में हम देखते हैं, नर में होता है, मैंने नॉर्मली आपको बताया था, उसे हम जोड़ लेंगे फिर धीरे धीरे। तो हम देखते हैं नर में बताया था वृषण, क्या होता है? वृषण, जिसको हम बोलते हैं टेस्टिस। और मादा में होता है अंडाशय, जिसको हम बोलते हैं ओवरी। क्या होता है? ओवरी। हम देखते हैं नर में एक हार्मोन होता है जो वृषण से निकलता है, उसको हम बोलते हैं प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन।
ठीक है। और मादा में जो अंडाशय से निकलते हैं तो उसमें दो हार्मोन होते हैं, एक तो होता है एस्ट्रोजन, एस्ट्रोजन सॉरी यहाँ पर टेस्टोस्टेरोन आएगा, यहाँ पर आएगा टेस्टोस्टेरोन, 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 ठीक है। तो टेस्टिस से ही बना है टेस्टोस्टेरोन। और यहाँ पर क्या होता है? प्रोजेस्ट्रॉन। क्या होता है? प्रोजेस्ट्रॉन होता है बच्चों। ये था हमारा बेसिक, क्या था? बेसिक था हमारा प्रोजेस्ट्रॉन। हमने बेसिक है गोनड्स ग्रंथि के बारे में एक ग्रंथि पढ़नी थी, इसी वजह से हमने क्या पढ़ लिया, थोड़ा बेसिक पढ़ लिया, ठीक है। तो हम देखते हैं लैंगिक लक्षणों के बारे में मैंने बताया था, जो लैंगिक लक्षण होते हैं उनके लिए टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जिम्मेदार है। किसमें? नर में, मेल में, मेल में। ध्यान होगा सभी को। मादा में, फीमेल में इसी तरह से लैंगिक लक्षणों के लिए जिम्मेदार है एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन। लैंगिक लक्षण कौन से होते हैं बच्चों? सेक्सुअल ट्रेट्स होते हैं। कौन से होते हैं? सेक्सुअल ट्रेट्स। ये सेक्सुअल ट्रेट्स क्या होते हैं? नर का नर दिखना, मादा का मादा दिखना, वही क्या होते हैं? लैंगिक लक्षण। तो जो मादा के अंदर लैंगिक लक्षण दिखाएंगे, सेक्सुअल ट्रेट्स दिखाएंगे, तो उनके अंगों का विकसित होना, जो सेक्सुअल ऑर्गन दिखाएंगे, जो सेक्सुअल ट्रेट्स दिखाएंगे, उन्हीं लक्षणों का उत्पन्न होना, वो सारा सारा हमारा क्या होता है, अलग अलग आयु के अंदर होता है। जैसे हम देखते हैं पुरुषों में यह थोड़ा लेट होता है 12 से 15, और मादा में यह 11 से 14 वर्ष की आयु के मध्य यह शुरू हो जाता है। अब हम डिटेल में इसके बारे में हम जानेंगे, ठीक है। डिटेल में हम देखते हैं पहले नंबर पर नर, पहले, पहले नंबर पर हम क्या जानेंगे, नर के बारे में, ठीक है। तो नर के बारे में जानेंगे, नर मेल, नर मेल। देखो जो डायग्राम बनाया है तो नर में देखो टेस्टिस होते हैं, पेनिस होता है, ये ग्लैंस पेनिस है, पेनिस बोन है, ये पेनिस की हड्डी होती है, ये ब्लैडर है, ठीक है, ये प्रोस्टेट ग्लैंड है, ये यूरेथ्रा है जहां पर मूत्र एकत्रित होता है, ये स्पर्म डक्ट है जहां से स्पर्म आते हैं, शुक्राणु आते हैं। तो स्पर्म डक्ट को हम एक और नाम बोल देते हैं वस डेफरम, ठीक है। फिर ये एपिडाइमिस है और ये स्क्रोटल सैक है जहां पर टेस्टिस रहते हैं, ठीक है, स्क्रोटल सैक, ठीक है। तो हम देखते हैं नर में हम बात करें, <clears throat> इसको थोड़ा बड़ा बना देता हूं मैं, तो देखें तो नर में हम देखते हैं, <clears throat> हम लिखेंगे नर में जो लैंगिक लक्षण है तो वो कब उत्पन्न होते हैं? 11 से 14 वर्ष की आयु, 12 से 15 वर्ष की आयु के अंदर। जो नर का नर दिखना तो वो क्या है, <clears throat> वही क्या रहता है हमारा लैंगिक लक्षण होते हैं। जैसे मूछों का आना, मांसपेशियों का मजबूत होना, जो मसल्स है वो स्ट्रोंग होती है, वो कब होती है? 12 से 15 वर्ष की आयु, पंद्रह से बारह से पंद्रह वर्ष की आयु के अंदर। आवाज का मोटापन, आवाज मोटी होना शुरू हो जाती है और <clears throat> टेस्टोस्टेरोन हार्मोन वह शुक्राणुओं के निर्माण में मदद करना शुरू कर देता है। मतलब स्पर्म का निर्माण है वो 12 से 15 वर्ष की आयु के मध्य बढ़ना शुरू हो जाता है। ये मुख्य रूप से चार लैंगिक लक्षण है जो पुरुष में होने ही होने चाहिए। पहले नंबर पर मैंने बताया आपको कि <clears throat> पहले नंबर पर है मांसपेशियों का मजबूत होना, मांसपेशियां क्या है, थोड़ी मजबूत होना शुरू हो जाएगी। दूसरे नंबर पर हम देखते हैं आवाज का मोटापन, आवाज है मोटी हो जाएगी। मैंने बताया था कईयों में थोड़ा लेट हो जाता है, कई बार हार्मोनल दिक्कत हो या जो स्वर यंत्र का आकार है वो वह धीरे धीरे <clears throat> बड़ा ना हो तो एकदम आपने देखा होगा कईयों के तो वो बहुत ही लेट बड़ा होता है, तो इसी वजह से लैंगिक लक्षण बाद में उत्पन्न होते हैं। हम ये कह सकते हैं आवाज है वो मोटी हो नहीं पाती, ठीक है। फिर तीसरे नंबर पर मैंने बताया आपको <clears throat> जो मूछों का आना, कईयों में मूछ है आपने देखा होगा बहुत ही लेट है, कईयों के तो 25-25 साल हो जाते हैं मूछ नहीं आती अच्छी तरह से, तो इसलिए हम देखते हैं वो उसमें क्या हार्मोनल दिक्कत है कोई ना कोई, ठीक है। फोर्थ नंबर पर हम मैंने बताया आपको जो शुक्राणुओं का निर्माण, तो ये मुख्य रूप से चार लैंगिक लक्षण नर के अंदर देखे जाते हैं। तो हम कह सकते हैं जो नर है, नर थोड़ा रंग चेंज कर देते हैं, इसमें इसमें लैंगिक लक्षण, लैंगिक लक्षण, लैंगिक लक्षण सेक्सुअल ट्रेट्स इंग्लिश में मैं साथ में बता दिया और पहले भी लिख लिया था हमने। लैंगिक लक्षण 12 से 15 वर्ष की आयु के मध्य उत्पन्न होते हैं, वर्ष की आयु के मध्य उत्पन्न होते हैं, मध्य उत्पन्न होते हैं, 12 से 15 वर्ष की आयु के मध्य उत्पन्न होते हैं, ठीक है। तो हम कह सकते हैं लैंगिक लक्षण का तात्पर्य है, प्यारे बच्चों लैंगिक लक्षण का तात्पर्य क्या है? सेक्सुअल ट्रेट्स। सेक्सुअल ट्रेट्स क्या है? ट्रेट्स, लैंगिक लक्षण, या हम ऐसे लिख देते हैं लैंगिक लक्षण का उदाहरण। तो आवाज का मोटापन, आवाज का मोटापन, मोटापन, मांसपेशियों का मसल्स स्ट्रोंग हो जाती है। मसल्स, मांसपेशियां क्या है, स्ट्रोंग। आपने देखा छोटे बच्चों में मुलायम मांसपेशियां होती है, इसलिए आपने देखा हो बच्चों के साथ में खेलते हुए आनंद आता है। और बड़ा हो जाए और उसके साथ में खेलोगे इतना, उसको मतलब गोदी के अंदर उठाना और इस तरह से मुलायम <clears throat> जो रहता है बच्चा, तो उसमें वो एक तरह से गुड़िया जैसा होता है, ठीक है। मांसपेशियों का मजबूत होना, मांसपेशियों का मजबूत होना, जैसे अपने खिलौने होते हैं ना, उसी तरह मुलायम होता है बच्चा, मांसपेशियों का मजबूत होना, ठीक है। फिर उसके बाद में देखो मांसपेशियां मजबूत है, ये नर में भी रहती है, मा, मादा में भी रहती है, लेकिन दोनों के अंदर ये कॉमन लक्षण है। कभी ये सोचो कि भी महिलाओं के अंदर मांसपेशियां मजबूत नहीं होती। आवाज का मोटापन, मांसपेशियों का मजबूत होना और <clears throat> मूछों का आना, मूछों का आना। और हम देखते हैं मुख्य रूप से एक और शुक्राणुओं का निर्माण। शुक्राणु क्या है? स्पर्म, स्पर्म का निर्माण, ठीक है। तो ये थे लैंगिक लक्षण। और हम देखते हैं इसमें, इसके लिए जो आपके पेपर में पूछा जा सकता है, इसके लिए नर में, इसके लिए नर में कौन जिम्मेदार है? टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जिम्मेदार है, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जिम्मेदार है, ठीक है। हार्मोन जिम्मेदार है, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जिम्मेदार है, ठीक है। तो हम देखते हैं ये प्रो, प्रोस्टेट ग्लैंड है, प्रोस्टेट ग्रंथि, ठीक है। पेपर में ज्यादा से ज्यादा ये पूछा, जब थोड़ा सा हाई लेवल का पेपर आपके पूछना हो तब इस तरह के क्वेश्चन पूछते हैं। ये पूछ लेते हैं, देखो ये पूछेंगे प्यारे बच्चों कि निम्न में से कौन सी ग्रंथि मादा से संबंधित नहीं है, या निम्न में से कौन सा अंग है वो मादा से संबंधित है, या कौन सा अंग नर से संबंधित है, इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो हम देखते हैं <clears throat> प्रोस्टेट हो गया, ये हो गया मूत्राशय, यूरेथ्रा, क्या हो गया मूत्राशय। ये स्पर्म डक्ट है या स्पर्म नली बोल देते हैं हम, शुक्राणु नली, शुक्र नलिकाएं भी बोल देते हैं, शुक्राणु नली, तो ये शुक्राणु नली होती है ना, तो शुक्राणु लेकर आती है। तो हम देखते हैं शुक्राणु लेकर जाएगी इसके अंदर, पेनिस के अंदर, और इसी को डॉक्टर है, इसी को वैसेक्टोमी बोलते हैं, जो डॉक्टर है काट देते हैं, इसी को काटते हैं स्पर्म डक्ट को। तो इससे फिर वह मुख्य रूप से आप देखोगे वह मात, हम बोलते हैं कि भी ऑपरेशन करवा लिया क्या, ऑपरेशन का मतलब है जो एक <clears throat> भारत सरकार के द्वारा प्रोग्राम चलता है, उसमें एक रेडियो है ना, और एक कंबल और ग्यारह सौ रुपये या इक्कीस सौ रुपये इस तरह का इनाम दिया जाता है, वो इसी रूप से यही ऑपरेशन वैसेक्टोमी बोलते हैं उसके। फिर एपिडेमिस हो गया, ठीक है, ये एपिडेमिस इसके ऊपर का अंग होता है। स्क्रोट स्क्रोटल सैक है, ये क्या है, टेस्टिस को रखता है। तो टेस्टिस है, ये क्या होते हैं, वृषण, एक ये समझना आपने वृषण, ठीक है। ये पेनिज है, पेनिज को पेनिज बोलते हैं। ग्लैंस पेनिज है, ये ग्लैंस पेनिज ऊपर का भाग है। ये पेनिस के अंदर बोन होती है, ये पेनिस के अंदर क्या है, बोन है, ठीक है, लचीली बोन होती है। तो <clears throat> हम देखते हैं अब जो आगे देखना है हमें, आगे देखते हैं, आगे <clears throat> सबसे इंपॉर्टेंट क्या रहता है इसमें। तो हम देखते हैं जो नर में जो शुक्राणु निकलते हैं, ठीक है, नर में जो शुक्राणु होते हैं, तो शुक्राणुओं के बारे में हमने जानना है, ठीक है, स्पर्म के बारे में। तो हम कहें पहले नंबर पर टेस्टिज, ठीक है, किसके बारे में जानेंगे, टेस्टिज, और टेस्टिज के माध्यम से ही हम क्या जानेंगे, शुक्राणु के बारे में जानेंगे, ठीक है। वृषण है जो वृषण है, तो वृषण की संख्या मानव में क्या कितनी होती है, दो होती है। वृषण की संख्या क्या है, दो है। तो वृषण दो होते हैं। और हम देखते हैं वृषण है ये शरीर के, जब माता के गर्भ में रहता है बच्चा, माता के गर्भ में, जो पेपर में नहीं आता वैसे बता रहा हूं, माता के गर्भ में रहेगा जब बच्चा, तो गर्भ में रहता है तो सातवें, जो सातवें महीने में रहेगा, जब सातवें महीने के लास्ट में और या आठवें महीने के बिल्कुल फर्स्ट वीक के अंदर, सातवें मंथ, मंथ या आठवें मंथ के फर्स्ट वीक, फर्स्ट वीक में, फर्स्ट वीक में, तो इसमें क्या होता है, <clears throat> तभी वृषण है वो शरीर से बाहर आते हैं। सभी वृषण क्या होंगे, शरीर से बाहर है, ये उदर में ही रहते हैं, मतलब जो पेट रहता है ना उसका एक भाग रहता है उसी में रहते हैं, ये वृषण बाहर आते हैं, ठीक है। तो सातवें मंथ के लास्ट में, मैंने बताया सातवें मंथ के लास्ट में जब गर्भ में बच्चा रहता है, ठीक है, कभी ये सोचो गर्भ का मामला क्या है, सातवें महीने में गर्भ, गर्भ में जो शिशु रहता है, गर्भ में जो शिशु है, तो उसमें सातवें मंथ में तो या आठवें मंथ में वृषण बाहर आएंगे, वरना अंदर ही रहते हैं। उसके बाद में ये बाहर आएंगे और उसी समय पर इसके अंग, अंगों का विकास होना शुरू हो जाता है, वृषण का विकास होना शुरू हो जाता है। कई बच्चों में ऐसा होता है <clears throat> जो वृषण है वो बाहर नहीं आ पाते हैं, ठीक है, उधर गुहा के अंदर ही रह जाते हैं वृषण, वृषण, ठीक है। जो पेनिस तो निकल जाती है लेकिन उधर गुहा के अंदर वृषण ही रह जाएंगे, उसको, उस बीमारी को बोलते हैं क्रिप्टो ऑर्गेटिज्म। क्या बोलते हैं? क्रिप्टो ऑर्गेटिज्म। तो हम देखते हैं <clears throat> ऐसे व्यक्तियों के अंदर थोड़ी सी दिक्कत रहती है कि स-, जो स्पर्म है जो बनेगा क्या उसके लिए वह जनन कर सकता है स्पर्म, तो इसी रूप से इन ऐसे लोगों के अंदर यह दिक्कत है और कईयों में यह मिल ही जाता है, ठीक है। और हम देखते हैं मुख्य रूप से जो ह्यूमन बॉडी को बनाया है, जो भगवान ने बनाया है, तो वृषण के अंदर, वृषण के अंदर ये बता रहा हूं मैं आपको, वृषण के अंदर, वृषण के अंदर शुक्राणु का निर्माण, शुक्राणु, शुक्राणु मीन्स क्या है? स्पर्म, और वृषण मीन्स क्या है? टेस्टिस, स्पर्म। वृषण के अंदर शुक्राणु का निर्माण, निर्माण तभी होता है, तभी होता है जब उसका तापमान, उसका तापमान शरीर के तापमान से, तापमान शरीर के तापमान से, तापमान से, तापमान से दो से दो पॉइंट पांच, दो से दो पॉइंट पांच डिग्री सेंटीग्रेड कम हो। समझे हो? मतलब शरीर का जो तापमान है उस तापमान से क्या है, दो से पांच डिग्री, मतलब सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड हमारा नॉर्मल तापमान रहता है। जो वृषण का जो तापमान रहेगा वो कब कितना रहेगा, दो से दो से पांच पांच डिग्री सेंटीग्रेड है वो तापमान कम रहता है, तभी वृषण के अंदर शुक्राणु का निर्माण होता है, वरना शुक्राणु मर जाते हैं। आपने कई बार देखा भी होगा जो पशुओं के शुक्राणु हैं <clears throat> जो स्टोर करते हैं वो लिक्विड नाइट्रोजन के अंदर है और ठंडे पदार्थ के अंदर स्टोर करते हैं, वरना तो स्पर्म है जब तापमान बढ़ जाता है तो स्पर्म की डेथ हो जाती है। तो इसी वजह से ये बाहर आना जरूरी है। तो प्रकृति ने ऐसे बना रखा है कि बाहर आएगा तो इसका तापमान है वो कम रहेगा शरीर के तापमान से, और कम रहेगा तो वृषण में शुक्राणु जीवित रहेंगे। यदि वृषण के अंदर शुक्राणु जीवित रहेंगे तभी तो वह जनन कर सकता है आगे, वरना जनन नहीं कर सकता। सिंपल सी बात है, ठीक है। तो फिर उसके बाद में हम देखते हैं कि जो <clears throat> मानव के अंदर है, जो मानव के अंदर है, जो मैंने बताया वृषण, इनकी संख्या है दो। मैंने ये फोटो भी दिखाया था आपको, इनकी संख्या कितनी होती है? दो। इनकी संख्या दो होती है, इनकी संख्या दो है, संख्या दो होती है, इनकी संख्या दो होती है, ठीक है। दो संख्या होती है। इन दो में हम देखते हैं इनमें शुक्राणु का निर्माण होता है। शुक्राणु, शुक्राणु मीन्स क्या है? स्पर्म, स्पर्म का निर्माण होता है, निर्माण होता है, ठीक है। जो शुक्राणु होते हैं वो एक बार में, जब हम नॉर्मली बोल देते हैं कि वीर्य है, तो वीर्य जो होता है जो, तो उसमें हम देखते हैं नॉर्मली जो यह मुख्य रूप से यह जब नर के अंदर जो रिलीज होता है उस समय पर, तो उस समय पर 1.5 से 2.5 एम एल तक होता है। और इसके अंदर जो शुक्राणुओं की संख्या होती है वह लगभग रहती है 100 से 200 मिलियन। कितनी रहती है? 100 से 200 मिलियन। और जो पीएच लेवल है इसका 7 से 7.4 रहता है और ये हल्का बेस रहता है। क्या रहता है? बेस रहता है ये। तो हम देखते हैं जो जो वीर्य होता है, स्पर्म होता है टोटल, तो स्पर्म एक बार में, स्पर्म एक बार में, वीर्य एक बार में कितना रिलीज रहता है? मैंने बताया आपको एमएल में रहेगा। किसमें रहेगा? एमएल में। और एमएल में यह मोस्टली रहता है 1.5 से 1.5 से 2.5 एमएल तक रहेगा, ठीक है। और इसकी संख्या जो रहेगी, <clears throat> sperm संख्या, संख्या शुक्राणु की संख्या, शुक्राणु की संख्या, शुक्राणु की संख्या, शुक्राणु की जो संख्या रहेगी, नंबर ऑफ स्पर्म रहेंगे वो कितने रहेंगे? 100 से 200 मिलियन, 100 से 200 मिलियन रहेंगे, ठीक है। वर्तमान में देखो जो खान पान की वजह से कई पुरुषों के अंदर इसकी संख्या कम हो जाती है, इसलिए आप देखो मादा को सीधा दोष नहीं दे सकते। आजकल जब भी कोई व्यक्ति है ये कहे कि जो मादा के अंदर दिक्कत है, तो डॉक्टर ने कहा नहीं मादा में नहीं है, पहले आपका भी स्पर्म काउंट चेक किया जाएगा। और यदि एक बार में जब रिलीज करता है वीर्य तो उस समय पर 100 से 200 मिलियन से कम है तो वह, तो हम देखते हैं 100 से 200 मिलियन से 100 से कम है तो इसका मतलब वह फादर नहीं बन सकता। तब उसमें टेस्ट ट्यूब बेबी, उस मादा का क्या करना पड़ेगा? टेस्ट ट्यूब बेबी करना पड़ेगा, मतलब उसकी संतान नहीं बन सकती, ठीक है। तो हम देखते हैं जो पीएच लेवल है, जो पीएच, पीएच लेवल है, पीएच स्तर की बात मैंने बोली, पीएच लेवल की बात किसकी? वीर्य के अंदर, वीर्य की हम पढ़ रहे हैं, ये आप ध्यान रखोगे। तो <clears throat> pH level क्या रहेगा? 7.1 से क्या रहेगा? 7.4, ठीक है। तो 7.1 से 7.4 रहता है इसका। और इसका ये बेस है, क्या है? बेस, अक्षारीय, अक्षारीय है। इसका फायदा ये रहता है जब ये मादा के, जब मादा में ये जाता है तो उस समय पर ये रहता है कि इससे जो शुक्र, ये जो, जो शुक्राशय होते हैं, इसका ये रहता है कि ये जितना भी मादा के अंदर, मादा के जो योनि के अंदर यदि अमल बन गया तो अमल नष्ट कर देगा, सारे अमल को नष्ट कर देगा। इसी वजह से मादा है आसानी से माँ, माँ बनने में मदद मिलती है। जब मादा के अंदर अम्लीयता ज्यादा हो, मादा के अंदर अम्लीयता ज्यादा हो, गर्भाशय के अंदर अम्लीयता ज्यादा हो, तो वह मादा माता नहीं बन सकती है, ठीक है। तो इससे ये फायदा रहता है। तो हम देखते हैं फिर और क्या क्या बात, बात है इसके बारे में। इसमें ये भी है, ये भी ध्यान रखना जरूरी है कि जो वीर्य होता है तो इसके अंदर हम देखते हैं जो, जो ऊर्जा देता है वीर्य को, वो फ्रुक्टोज नामक कार्बोहाइड्रेट दे, देता है। इसमें, इसमें ऊर्जा, इसमें ऊर्जा फ्रुक्टोज नामक कार्बोहाइड्रेट द्वारा दी जाती है।
मतलब इसी के अंदर फ्रुक्टोज भी होता है, फ्रुक्टोज नामक कार्बोहाइड्रेट, नामक कार्बोहाइड्रेट द्वारा ऊर्जा दी जाती है, नामक कार्बोहाइड्रेट द्वारा ऊर्जा दी जाती है। इसमें ऊर्जा फ्रुक्टोज नामक कार्बोहाइड्रेट द्वारा दी जाती है। आप ये सोचोगे ये ऊर्जा की बात कैसे आ गई? देखो स्पर्म है, एक कोशिका है और इसके अंदर <clears throat> तो माइटोकॉन्ड्रिया भी होता है। इस कोशिका में, इस कोशिका, कोशिका, इस कोशिका के माइटोकॉन्ड्रिया में, इस कोशिका के माइटोकॉन्ड्रिया में, माइटोकॉन्ड्रिया में, इस कोशिका के माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया मीन्स क्या है? माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, इसको माइटोकॉन्ड्रिया ही बोलते हैं हिंदी में भी, इंग्लिश में भी माइटोकॉन्ड्रिया। इस कोशिका के माइटोकॉन्ड्रिया में ऊर्जा का स्रोत फ्रुक्टोज ही है। ऊर्जा का स्रोत, स्रोत मीन्स क्या है? एनर्जी का सोर्स की हम बात करें, एनर्जी के सोर्स की बात करें प्यारे बच्चों, एनर्जी का सोर्स कौन है? फ्रुक्टोज ही है, फ्रुक्टोज ही है, ठीक है, इंग्लिश में भी फ्रुक्टोज बोलते हैं। अब आपके दिमाग में एक ये बात भी आएगी कि मास्टर जी कई जगह पर हमने ये पढ़ा था कि जो सबसे छोटी कोशिका है यही है मानव की, हाँ यही है, सबसे छोटी कोशिका है मानव की, यही है। और मानव में एक आरबीसी भी बोली जाती है। मानव में सबसे छोटी कोशिका, सबसे छोटी कोशिका, छोटी कोशिका शुक्राणु, अंडाणु भी बोल देते हैं, शुक्राणु, अंडाणु, आरबीसी, अंडाणु की अंडाणु में बात करें, शुक्राणु, स्पर्म व आरबीसी मानी जाती है। मतलब एक ही साइज की है, ठीक है, एक ही साइज की है मानी जाती है। आई बात समझ में प्यारे बच्चों? ये था हमारा किसके बारे में पढ़ रहे हैं हम? वृषण के बारे में। और वृषण किसमें? नर में। इसकी संख्या कितनी है? दो, ठीक है। इसमें एक पॉइंट और, ये हमेशा, ये हमेशा शरीर के बाहर स्थित होते हैं, ये हमेशा शरीर के बाहर स्थित होते हैं, के बाहर स्थित होते हैं। अब यदि कोई बच्चा है बिल्कुल ही छह महीने का ही हुआ है और फिर उसका जन्म हो गया, तो उसमें कोशिश क्या रहेगी, सातवें महीने के लास्ट में आता है, तो इसी वजह से ये रहेगा कि बहुत ही कम चांस रहते हैं कि जो हम देखते हैं मोस्टली कि <clears throat> जो वृषण है वो शरीर के बाहर आए। लेकिन मोस्टली आपने देखा हो जो सतमस्सा बोलते हैं, सतमासा पैदा हुआ है, तो वो मोस्टली क्या है, सात महीने के लगभग पार हो जाए या सात महीने के बिल्कुल अंत में हो जाए तब वह जन्म लेता है, वरना छह महीने का बच्चा पैदा हो जाए उसके अंदर बहुत सारे अंगों का विकास नहीं हो पाता और वह जी भी नहीं पाता। बहुत सारे अंग है, अकेला ये नहीं कि भाई यही अंग जरूरी है जीने के लिए, बहुत सारे अंग और हैं जो जीने के लिए बहुत ही जरूरी रहते हैं, ठीक है प्यारे बच्चों। <clears throat> हम देखते हैं जो आगे, आगे देखो क्या रहता है, जो स्पर्म है, जो स्पर्म और जो नर के अंदर है, हम वृषण की बात करें तो यह मानव, मानव के अंदर जो जब ये रिलीज होता है उस समय पर मानव का जो टेम्परेचर है वो थोड़ा सा इंक्रीज होगा, और उस समय पर बॉडी का जो बॉडी के हम कहें कि हर एक हार्मो-, हार्मोन के अंदर है वो उत्तेजना रहती है, ठीक है। फिर और क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसके ये भी पूछे जा सकते हैं कि इसके और अंग कौन कौन से हैं, जो हम कहें नर में, नर में जनन अंग कौन कौन से हैं, नर में जनन अंग कौन कौन से हैं, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, रिप्रोडक्शन ऑर्गन, ठीक है, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखोगे, रिप्रोडक्शन ऑर्गन की बात की जाए तो हमें ये ध्यान रखना है, तो ये भी पूछा जा सकता है आपके, ठीक है। तो हम देख, देखते हैं, तो ये सारे के सारे जो मैंने आपको बताए थे ये सारे हमारे क्या है, इसके अंग हैं, ठीक है। नर में जनन अंग की बात करें तो वो पहले नंबर पर आप ये ध्यान रखोगे प्रोस्टेट ग्लैंड, प्रोस्टेट ग्रंथि, प्रोस्टेट ग्रंथि। तो पेपर में बस आपके इतना ही पूछा जा सकता है कि कौन सा अंग नहीं है और कौन सा अंग है, ठीक है बच्चों, प्रोस्टेट ग्लैंड, ठीक है। प्रोस्टेट ग्लैंड क्या करती है मास्टर जी, जो प्रोस्टेट ग्लैंड है ये एक जोड़ी होती है, एक जोड़ी है मानव में, और जो मानव के अंदर जो शुक्राणु है तो शुक्राणुओं में 20 से 30% शुक्राणुओं का निर्माण इसी की वजह से होता है, ठीक है। कितना, 20 से 30% शुक्राणुओं का निर्माण इसी में। और जो <clears throat> वीर्य के अंदर जो गंध आती है ना, वीर्य में जो गंध आती है वो इसी ग्रंथि की वजह से आती है, ठीक है। तो हम देखते हैं वीर्य में गंध है वो इसी के कारण है, वीर्य में गंध। और ये कितनी होती है, मैंने बताया कितनी होती है, दो जोड़ी होती है, कितनी, सॉरी एक जोड़ी होती है, कितनी होती है, एक जोड़ी होती है, मतलब दो होती है, एक जोड़ी होती है, मतलब दो लिख दें हम, दो होती है, ब्रैकेट में लिख देता हूं वन पेयर, ठीक है, एक जोड़ी, वन पेयर मीन्स क्या है, एक जोड़ी, ये ध्यान रखोगे, ठीक है। फिर उसके बाद में <clears throat> और क्या था, 20 से 30% जो 20 से 30% शुक्राणु, शुक्राणु मीन्स क्या है, स्पर्म, शुक्राणुओं का निर्माण यही करती है, 20 से 30% शुक्राणुओं का निर्माण प्यारे बच्चों यही करती है, है ना। फिर और क्या है मास्टर जी, और है हमारा, और क्या पढ़ना है हमें, दूसरे नंबर पर एक और पढ़ना है जो सबसे इंपॉर्टेंट भी रहती है, वह रहती है <clears throat> शुक्राशय। जो शुक्राशय है इसमें हम देखते हैं नॉर्मली 60 से 80% जो शुक्राणुओं का निर्माण है वह शुक्राशय ही करता है, शुक्राशय, शुक्राशय कौन सा है? जो <clears throat> देखो ये तो हमारी प्रोस्टेट ग्लैंड हो गई, ये हमारी क्या हो गई, स्पर्म डक्ट हो गई, ये हमारी क्या हो गई, एपिडाइमिस हो गई, ये हमारी क्या हो गई, पेनिस बोन, ये हमारी क्या होगी, ब्लैडर हो गया। तो कौन सा है? ब्लैडर, ठीक है, कौन सा है? ब्लैडर, ठीक है, शुक्राशय। तो शुक्राशय में हम देखते हैं 60 से 80%, हम कह सकते हैं 60%, 80%, 60 से देखो यहां से 60 80%, मतलब जब ये ज्यादा रिलीज कर देगा तो ये कम रिलीज करेगा, ठीक है, ये रहता है 60 से 80% शुक्राणुओं का निर्माण इसी में होता है। शुक्राणुओं का निर्माण कहां होता है? शुक्राशय में। अच्छी बात है। और बताएं और क्या है? हम देखते हैं मुख्य रूप से एक और है जो ग्रंथि है जिसको काउपर ग्रंथि बोलते हैं, ब्लो बल्बो यूरेथर ग्रंथि बोलते हैं। क्या बोलते हैं? काउपर। और एक इसका एक और नाम है बल्बो यूरेथर ग्रंथि। जो बल्बो यूरेथर ग्रंथि है ये भी एक जोड़ी होती है और 5 से 10% शुक्राणुओं का यहीं पर निर्माण होता है। तो ये भी लिख देते हैं हम तीसरे नंबर पर, बल्बो यूरेथर, इसको हिंदी में बोलते हैं काउपर, काउपर ग्रंथि भी बोल देते हैं, ठीक है, ग्लैंड। तो हम देखते हैं 5 से 10%, 5 से 10% शुक्राणुओं का निर्माण करता है, का निर्माण। इसकी और इंपॉर्टेंस क्या है? इसकी सबसे इंपॉर्टेंस ये है कि जो यहां से रिलीज होगा, जो शुक्राणु यहां से रिलीज होगा तो ये मुख्य रूप से मादा के अंदर जाएगा योनि में और उसकी अम्लीयता को नष्ट कर देगा, ठीक है। इसकी खासियत शुक्राणु की ये खासियत रहती है। ये एक जोड़ी होती है, ये भी क्या होती है? एक जोड़ी। इससे जो स्पर्म, जो शुक्राणु निकलता है, निकलता है वह मादा, वह मादा, मादा मीन्स क्या? फीमेल, फीमेल की योनि की, योनि की अम्लीयता नष्ट कर देगा, अम्लीयता एसिडिटी नष्ट कर देगा। एसिडिटी नष्ट होगी तभी वहां पर अंडाणुओं का विकास अच्छी तरह से हो पाता है। एसिडिटी वह मादा की योनि की अम्लीयता को नष्ट कर देता है। और आपको खुद ध्यान करने हैं कि मानो पेपर में थोड़ा सा हाई लेवल का पूछ ले तो ये ध्यान रखना। जो <clears throat> ये तो देखो एनएस है, वो गुहा है जो अपन पढ़ा था ना, गुहा वही है ये। प्रोस्टेट ग्लैंड एक तो ये पूछा, ये मूत्राशय है, ये तो मूत्राशय मैंने बताया था। ये स्पर्म वाहिनी है, स्पर्म जो स्पर्म लेके आती है तो हम इसको बोल देते हैं <clears throat> शुक्र वाहिनी भी बोल देते हैं। शुक्राणु लेके आएगी तो क्या होगी? शुक्र वाहिनी होगी बस। और हम देखते हैं ये क्या है, स्क्रोटल सैक है, जो स्क्रोट, जो <clears throat> वृषण को बनाए रखने का मतलब वृषण को रखने का काम करता है, वो क्या है, ये हमारा <clears throat> स्क्रोटल सैक बोल देते हैं। स्क्रोटल सैक को वृष कोश भी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, वृषण कोश, ठीक है। वृषण को बनाए रखने का काम वृषण कोश करता है, ठीक है, वृषण कोश। फिर हम देखते हैं ये टेस्टिस है, टेस्टिस को हम क्या बोलते हैं, वृषण। ये पेनिस बोन है, ग्लैंस, पेनिस, पेनिस, ठीक है। तो ये मुख्य रूप से जो पेपर में पूछे जाते हैं ये ही हमारे पूछे जाते हैं। एक तो शुक्रवाहिनी, वृषण कोश, वृषण, मूत्राशय और प्रोस्टेट ग्लैंड, शुक्राशय, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि ये है वो किसके हैं, किस जनन तंत्र के भाग है, जो नर है, जो नर जनन है उसके ये भाग रहते हैं, ठीक है। इसके बाद में हम पढ़ेंगे मादा, एक बार आप लिख दो, ठीक है, ये सेम का सेम लिख दो, जल्दी लिख दो, फिर उसके बाद में हम मादा पढ़ेंगे, जल्दी लिख दो, फिर आगे देखते हैं हम। लिख दिया होगा मुझे लगता है, लिख दिया होगा, चल देखते हैं हम। अब देखो एक बात और इसमें बतानी थी मैंने, जो वृषण है, जो वृषण है तो कई ये पूछते हैं, कई बार ये रहता भी है विषय, और कई इस पे वीडियो भी बना देते हैं पूरी की पूरी की भी इसमें क्या रहता है, इंटरेस्टिंग वीडियो सुनो, ध्यान से सुनो, इस टाइप से बना देते हैं। तो हम देखते हैं जो शुक्राणु होते हैं, जो शुक्राणु इसमें हम देखते हैं मुख्य रूप से इसमें कैल्शियम रहता है एक तो, ठीक है, एक फ्रुक्टोज रहता है, एक सिट्रेट रहता है, एक फॉस्फेट रहता है और पानी रहता है, और कुछ नहीं रहता इसमें। जो शुक्राणु है, जो शुक्राणु, इस शुक्राणु का संगठन देखें हम, या वीर्य का संगठन की बात करें हम कि भी इसमें क्या क्या रहता है, ठीक है। तो जो वीर्य के अंदर क्या रहता है, वीर्य किस किस का बना होता है, ठीक है। ये एक तो सिट्रेट होता है, एक तो कैल्शियम है इसके अंदर, सी ए टू प्लस है, ठीक है, कैल्शियम है, ठीक है, ये ध्यान। एक सिट्रेट होता है, एक क्या है, सिट्रेट है, एक पानी है, एक क्या है, पानी है, और एक <clears throat> रहता है, मैंने बताया जो ऊर्जा देता है इसको फ्रुक्टोज रहता है, क्या रहता है, फ्रुक्टोज।
जो कैल्शियम है, सिट्रेट है, फ्रुक्टोज है, पानी रहता है इसके अंदर, और हम देखते हैं एक रहता है फॉस्फेट। क्या रहता है? फॉस्फेट। मतलब कैल्शियम और फॉस्फेट तो साथ में है ही, तो यही रहते हैं इसके अंदर बस, और कोई ऐसा नहीं है कुछ इस तरह का भाग हो भाई। कई बोलते हैं इसमें प्रोटीन होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है, तो हम देखते हैं जो सिट्रेट है कुछ इसके अंदर कार्बन के गुण है सिट्रेट के अंदर, तो हम देखते हैं सिट्रिक एसिड जो सिट्रेट है वही रहता है। पानी जो फ्रुक्टोज है, फ्रुक्टोज के अंदर जो ग्लूकोज है, बस जो कार्बोहाइड्रेट ही है ग्लूकोज, तो <clears throat> फॉस्फेट रहता है, ठीक है, ये रहता है इसके अंदर, ठीक है। और फिर हम जो एक बात और थी इसमें, इसमें हम देख लेते हैं जो शुक्राशय है, जो ब्लैडर बोल देते हैं, इसको हम ये भी बोल देते हैं जो स्पर्म वेसिकल है, ये क्या बोल देते हैं इसको? स्पर्म वेसिकल। क्या बोल देते हैं? स्पर्म वेसिकल, स्पर्म वेसिकल। ये थोड़ा सा वर्ड इसके लिए अच्छा रहता है, वेसिकल, स्पर्म वेसिकल। ब्लैडर की बजाय आप स्पर्म वेसिकल लिख देना, वो बढ़िया रहेगा, ठीक है, स्पर्म वेसिकल। फिर प्यारे बच्चों हम आगे देखते हैं वेसिकल्स, ठीक है, आगे देखते हैं हम अगला। अगले में हम देखेंगे <clears throat> जो सबसे इंपॉर्टेंट रहता है मादा में, मादा फीमेल, फीमेल में जो लैंगिक लक्षण है, मादा में लैंगिक लक्षण है, मादा में लैंगिक लक्षण लक्षण 11 से 14 वर्ष की आयु के मध्य उत्पन्न होते हैं। 11 से 14 वर्ष की आयु के मध्य उत्पन्न होते हैं, वर्ष की आयु के मध्य उत्पन्न होते हैं, के मध्य उत्पन्न होते हैं, होते हैं, ठीक है। लैंगिक लक्षण का अर्थ है सेक्सुअल ट्रेट्स का, लैंगिक लक्षण को क्या बोलते हैं? सेक्सुअल ट्रेट्स का उदाहरण, का उदाहरण हम कहें कि मादा में, मादा में एम साइकिल शुरू होना, मेंस्ट्रुएशन साइकिल जिसको बोलते हैं, मेंस्ट्रुएशन, मेंस्ट्रुएशन साइकिल, जो आर्तव चक्कर बोल देते हैं, मेंस्ट्रुएशन साइकिल बोल देते हैं, लैंगिक चक्कर बोल देते हैं, मतलब सारे बहुत सारी बातें इसके, इसको बोलते हैं लैंगिक चक्कर, लैंगिक चक्कर का शुरू होना। इसको और भी अच्छी तरह से डिटेल में हमें पढ़ेंगे, जो 28 दिन का चक्कर होता है, लैंगिक चक्कर, लैंगिक चक्कर का शुरू होना, आगे पढ़ेंगे ये 28 दिन का चक्र होता है, ठीक है। मादा में लैंगिक लक्षण 11 से 14 वर्ष की आयु के मध्य उत्पन्न होते हैं और लैंगिक लक्षण का उदाहरण मादा में मोस्टली देखा गया है, वो मादा में मेंस्ट्रुएशन साइकिल का शुरू होना, ठीक है। तो हम देखते हैं जो मादा में, मादा में, मादा में कौन से हार्मोन मैंने बताए थे, एक तो एस्ट्रोजन, प्यारे बच्चों क्या बताया था मैंने, एस्ट्रोजन, एस्ट्रोजन, वह, वह प्रोजेस्ट्रॉन, वह कौन सा है बच्चों, प्रोजेस्ट्रॉन बताया था ना, ये तो, ये तो याद हो गया होगा आपको, तो रटा गया होगा, प्रोजेस्ट्रॉन, ठीक है, प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन। मादा में एस्ट्रोजन, मादा मीन्स क्या है, फीमेल, कभी लिखा हुआ है मैंने ऊपर, ठीक है। मादा में एस्ट्रोजन व प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन स्रावित होता है। स्रावित का मतलब क्या होता है, रिलीज होना, एक्सक्रिएट होना ना, रिलीज होना। लिख देता हूं एक बार और, रिलीज, एस ई है ये, हार्मोन स्रावित होना, ठीक है। और क्या है, और है जो मादा में, मादा में, मादा में जैसे नर में, नर में वृषण की संख्या दो होती है, इसी तरह से मादा में अंडाशय, दो अंडाशय होते हैं। मादा में दो अंडाशय, अंडाशय मीन्स क्या है, ओवरी, अंडाशय मीन्स क्या है, ओवरी, अंडाशय मीन्स क्या है, ओवरी। मादा में दो अंडाशय होते हैं, दो अंडाशय होते हैं जिनसे अंडाणु निकलते हैं, जिनसे क्या निकलते हैं बच्चों, अंडाणु, जिनसे अंडाणु निकलते हैं। अंडाणु लाखों करोड़ों में नहीं होते जैसे पुरुष में होते हैं, नहीं, एक ही निकलता है, एक बार में एक, ठीक है, जिनसे अंडाणु निकलते हैं, निकलते हैं, ठीक है। तो अब देखते हैं <clears throat> ओवम, ये देखो आप, मादा में ऐसे संरचना होती है, ऐसे स्ट्रक्चर होता है मादा में। लो ये सही है, इसको देख लेते हैं।
तो देखो मादा में ये कर्विक्स है, ठीक है, जिसको योनि बोल देते हैं, ये एंडोमेट्रियम पार्ट होता है और ये मायोमेट्रियम पार्ट है, ये आपके पेपर में पूछा है। ये वेजिना होता है, वेजिना, ठीक है, कैर्विक्स, ये जो योनि का जो अगला भाग है योनि से ही जुड़ा होता है, ये ये वेजिना योनि, मेन तो योनि यही होती है, वेजिना होता है। ओवरी है, जो ओवरी अभी हम बात कर रहे थे, ये है वो ओवरी, अंडाशय, ठीक है, अंडाशय, अंडाशय, ठीक है। ये फेलोपियन ट्यूब है, यहां से आपके पेपर में कई बार पूछा गया question, fallopian tube, fallopian tube अंडवाहिका बोलते हैं इसको, फेलोपियन ट्यूब अंडवाहिका, अंडवाहिका क्या बोलते हैं फेलोपियन ट्यूब को, अंडवाहिका, अंडवाहिका, ठीक है। यूट्रस है, ये यूट्रस गर्भाशय होता है, ये बच्चे का विकास, भ्रूण का विकास है जो सारा का सारा यही होता है, गर्भाशय, यूट्रस। ये बोलते हैं गर्भ गिर गया, गर्भ गिर गया क्या मतलब उस समय पर क्या है, बच्चा कहाँ है, गर्भाशय के अंदर है, ठीक है। ये फंडस होता है पिछले का हिस्सा, ये यूटेरिन ट्यूब है, तो ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है। तो हम देखते हैं जो मेन हमारा जो क्या रहता है, एक तो ओवरी अंडाशय रहता है, एक फेलोपियन ट्यूब रहता है, एक गर्भाशय रहता है, जहां से आपके पेपर में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो हम देखते हैं जो क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, अंडाणु व शुक्राणु के मिलने की प्रक्रिया, अंडाणु व शुक्राणु के मिलने की प्रक्रिया कहाँ होती है, फेलोपियन ट्यूब में होती है, ठीक है, फेलोपियन ट्यूब में होती है। और <clears throat> जो भ्रूण का विकास होगा वो कहाँ होगा, गर्भाशय के अंदर होगा, ठीक है। भ्रूण का विकास कहाँ होगा, गर्भाशय के अंदर होगा। और अंडाशय से क्या निकलते हैं, अंडाणु निकलते हैं। और एक बार में एक अंडाशय से एक अंडाणु निकलता है। और एक मादा अपने जीवन काल में 400 अंडाणु दे सकती है। एक मादा अपने जीवन काल में कितने अंडाणु, 400 अंडाणु दे सकती है। 400 अंडाणु का मतलब ये मत सोचना कि <clears throat> 400 है वह 400 वर्ष में देगी, मतलब एक महीने के अंदर 28 दिन का चक्कर होता है, उस समय पर एक अंडाणु निकलेगा, 28 दिन का चक्कर। तो आप ये देख लो पूरे साल में कितने चक्कर हो गए, पूरे साल में 12, 12 मीन्स क्या है, आप मल्टीप्लाई करोगे तो मोस्टली आप <clears throat> 25-30 साल तक है मादा है, मतलब 30 गुणा करोगे आप लगभग क्या हो गए, तो 30-35 साल तक मादा है वह अंडाणु देती है, ठीक है। तो इस रूप से आपको <clears throat> अंदाजा लग गया होगा कि हम बोलते हैं कि 40 से 45 वर्ष की आयु के के बाद मादा में जो आर्तव चक्कर है, मेंस्ट्रुएशन साइकिल है, वो बंद हो जाता है। उस समय पर अंडाशय से अंडाणु निकलना भी बंद हो जाता है। और उस समय पर <clears throat> जो कई लोगों में आपने सुना होगा कि ये तो साठ साल की, सत्तर साल की मादा है, वो माता बन गई, उसके अंदर जो अंडाणु लिया गया है वो किसी और मादा से लिया गया है, उसको आईवीएफ बोलते हैं, in vitro fertilization test tube baby. वो हम आगे पढ़ेंगे, उसके बारे में थोड़ा थोड़ा हम पढ़ लेंगे। जो आपके पेपर में आ, आता है और मैं बोल देता हूं कि भी ये आपके पेपर में आ सकता है, और ये थोड़ा सा ज्यादा इसलिए बताना पड़ता है, वरना तो जैसे क्या है, यदि ये टॉपिक हम देखें तो ये टॉपिक है सारा ही, ये जो आपके पेपर के हिसाब से देखें तो नॉर्मली है, तो एक क्लास में आसानी से हो जाए। तो हम जिससे क्या है, जानकारी जब चीजें बच्चों को जब याद रहती है जब उसको थोड़ा सा ज्यादा बताया जाए, और ज्यादा बताया जाए डिटेल में हो तो फिर उसके चीजें भूलता नहीं है। कई बार हम दे, आपने देखा होगा कई लोग फैक्ट याद करते हैं, फैक्ट सीधा फैक्ट याद कर देते हैं, फैक्ट याद करते हैं और फिर भूल जाते हैं। क्यों? क्योंकि जैसे मैं आपको सीधे है बीस नाम बता दूं, बीस नाम बता दूं मैं, बीस के बीस नाम, इन बच्चों के बीस के बीस नाम बताओ दोबारा, तो बीस नाम याद नहीं रहेंगे आपको। तो यदि मैं ये कह दूं <clears throat> ये मोहन है, ये उस गांव का है, इसके पिताजी बहुत ही गरीब है, और उसके बाद में ये इसने इतनी मेहनत की, फिर ये Army में लगा मोहन, फिर ये उसने ये किया, मोहन ने ये किया, उसके बारे में इतनी डिटेल बता दोगे ना तो आपको तुरंत दिमाग, ये तो मोहन है, इसके तो पिताजी फार्मर है, ये तो गरीब था, नौकरी लगा Army में, बहुत बढ़िया मेहनती लड़का है, तुरंत बता, और नाम भी याद हो जाएगा, डिटेल भी याद हो जाएगी उसकी सारी चीजें। क्यों? और सीधा आप नाम याद करना दे दोगे तो नाम याद नहीं रहेगा। तो इसी वजह से आपने देखा होगा कई बार क्लास के अंदर साठ बच्चे हो तो कई बार तीन तीन महीने के लिए बैच आते हैं तो आपस में नाम भी याद नहीं रहते। क्यों? क्योंकि उसके बारे में बस शकल शकल याद रहती है, नाम एक बार बता दिया फिर भी नाम याद नहीं रहता, तो कारण यही रहता है। यदि उसकी डिटेल हो तो डिटेल हो तो आसानी से और भी याद रह जाता है। अब हम आगे देखेंगे, देखो प्यारे बच्चों ये हमने पढ़ा <clears throat> थोड़ा इनके बारे में। अब हम जा, जानेंगे ओवरी के बारे में। पहले किसके बारे में जानेंगे? ओवरी के बारे में, ठीक है ठीक है। अब हम देखेंगे ओवरी, ओवरी, ओवरी अंडाशय। मैंने ये तो बता दिया था कि संख्या दो होती है, ठीक है, तो बस यहां पर ये लिख देता हूं मैं, इनसे इनसे अट्ठाईस दिन के बाद, अट्ठाईस दिन के बाद एक अंडाशय से, एक अंडाशय से, एक अंडाशय से एक अंडाणु निकलता है, से एक अंडाणु निकलता है, एक अंडाणु निकलता है। अब अगली बार ये नहीं कि अगली बार उसी अंडाशय से निकलेगा, नहीं, अगली बार दूसरे अंडाशय से, और एक अंडाशय से एक अंडाणु निकलता है।
निकलता है। एक मादा, एक मादा अपने पूरे जीवन काल में, अपने पूरे जीवन काल में, पूरे जीवन काल में, जीवन काल क्या होता है मास्टर जी? लाइफ स्पान, लाइफ स्पान, पूरा जीवन काल, जब तक वो अंडाणु देगी उसका पूरा जीवन काल, ठीक है। एक पूरे जीवन काल में 400 अंडाणु, 400, लगभग 400 अंडाणु। कभी किसी के काउंट करने लग जाओ और ये कहो मास्टर जी आप 400 बता रहे थे, ये तो कम निकले, तो वो चेंज होता रहता है, इसलिए मैंने लगभग शब्द प्रयोग कर दिया है ना। पूरे जीवन काल में लगभग 400 अंडाणु स्रावित करती है, स्रावित करती है। स्रावित मीन्स क्या है? रिलीज, स्रावित करती, ठीक है। तो सात सौ, चार सौ अंडाणु रिलीज करती है। और हम देखते हैं इसके बाद में फेलोपियन ट्यूब, फेलोपियन ट्यूब इसको हम बोलते हैं अंडवाहिका। इंग्लिश में फेलोपियन ट्यूब बोलते ही हैं, हिंदी में बोलते हैं अंडवाहिका। फेलोपियन ट्यूब अंडाणु व शुक्राणु के मिलने की प्रक्रिया, अंडाणु व शुक्राणु के मिलने की प्रक्रिया यही होती है। मतलब ओवम और स्पर्म आपस में मिलेंगे, वो कहाँ मिलेंगे? यहीं मिलेंगे। वह शुक्राणु के मिलने की प्रक्रिया, के मिलने की प्रक्रिया, मिलने की प्रक्रिया यही होती है, यही होती है, ठीक है। ये पेपर में आता है, आता है आपके। और अंडाणु निकलते हैं, ये भी पेपर में आता है, ठीक है। एक बार लिख दो, जल्दी लिख दें।
ठीक है, मिलने की प्रक्रिया क्या, कहाँ, क्या, कहाँ होती है? फेलोपियन ट्यूब में होती है। कहाँ होती है? फेलोपियन ट्यूब में, अंडवाहिका में होती है। ठीक है, तो हम देखते हैं, एक पॉइंट और देख लेते हैं, फिर बाकी काम कल पढ़ेंगे। निषेचन के बारे में, निषेचन फर्टिलाइजेशन बोलते हैं जिसको, फर्टिलाइजेशन, निषेचन, फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन है जो फर्टिलाइजेशन है, ये पूछा जाता है कि अंडाणु व शुक्राणु के मिलने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? फर्टिलाइजेशन कहलाती है, निषेचन बोलते हैं इसको। ठीक है, अंडाणु जो ये प्रक्रिया तो कहाँ हुई है? फेलोपियन ट्यूब में हुई है, लेकिन ये प्रक्रिया क्या कहलाती है? निषेचन कहलाती है। अंडाणु व शुक्राणु के मिलने की प्रक्रिया के मिलने की प्रक्रिया, मिलने की प्रक्रिया कहें, मुलाकात कहें, मिलने की प्रक्रिया, प्रक्रिया, प्रक्रिया निषेचन कहलाती, निषेचन कहलाती, निषेचन कहलाती। ठीक है बच्चों, ये था हमारा कुछ पार्ट। नेक्स्ट वीडियो में हम इससे आगे का हिस्सा पढ़ेंगे, जो एक्स वाई, वाई जिम्मेदार होता है, इस तरह की ये छोटी छोटी बातें हैं। In vitro fertilization, surrogate mother, surrogacy माता, ठीक है, एक डॉक्टर की मौत फिल्म बनी थी, वो किस पर बनी थी, इसी रूप से टेस्ट ट्यूब बेबी से संबंधित वो सारी चीज़ें हम अगली क्लास में पढ़ेंगे। Best wishes, best of luck, जुटे रहें, मेहनत करते रहें, है ना।